नमस्कार गईज आज हम आप लोगों को यह मचली दिखा रहे हैं इन मचली को पारने के लिए आप अपने घर में पाल सकते हैं और इन मचली के लिए भोजन के विवस्ता आम मोजन को नहीं दिया जाता है इन मचली के लिए पालक से भोजन आता है इन मचली के दाना अलगाता है जिसको की यह मचली अखाकर जीवित राती है और इन मचली को साफ ध्रेपाली में रखा जाता है यह जो मचली आपको रंग भी रंग दिख रही हैं यह वास्तर मचली को इनको कोई पेंटिंग नहीं किया गया है जोंकि यह प्राकिर्थिक मचलीया है यह रंगीन होती ही है कुछ लोग सोर्षते हैं इन मचलीयों को पेंटिक किया गया होगा लेकिन नहीं इससे भी अनकों किस्म की साइको कलर की मचलीया आतों ही जोकी सोवाजे के लिए आपके अस्पतार जाएं और बाके लिखार जाते हैं इन मचलीयों की देखभाल करना भी बहुत जरूरी होता है जैसे कि इनका पानी बहुता है और इनको चारा दफ़ डालना तो वैस यह मचली एक सिसी की बॉक्स में रखी गई है जिश्कों की रिकार्ट कर हम आपको दिखाने का प्यास कर रहे हैं और देख सकते हैं अंदर चोटे-चोटे पतल की टुकड़ी भी रख दिए गए हैं जिससे की दिखने में ऐसा लग रहा है मानो या मचलियां किसी बॉक्स में नहीं है बलकि नदी या तलाब में हैं तो बहुत ही खुबसूरत मचलियां दिख रही हैं और वास्तों में ऐसा होता भी है जो लोग इन मचलियों को पालना चाहते हैं वह अपने कर से इसे के बॉक्स में इन मचलियों को पाल कर रख सकते हैं टनलाब